प्रशासनी कादेशों की लगातार धजियां उड़ा रहा है पंजाब का किसान राज्य में लगातार बढ़ रहे प्रदूशन से जहां पंजाब सरकार परिशान है वहीं सरकार के लाख मना करने पर भी किसान द्वारा खेतों में नाड जलाने का सिलसिला जारी है नूरपूर बेदी ऐसा क्षेतर है जहां आधे से ज़्यादा गाओं के किसान रात के अंधेरे में खेतों में आग लगा कर प्रदूशन फैला रही है अगर यहीं स्थिती रही तो आने वाले वर्शों की हालात और भी खतरनाक हो सकते हैं आपको बता दें कि नैशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल की तरफ से पूरे देश में फसलों की नाड को आग लगा कर जलाने पर पाबंदी लगाई गई है NGT ने सकता आदेश जारी कर कहा है कि नाड को आग लगाने वाले किसान को 25 सो से लेकर 15 हजार उपए तक का जुर्माना लगाया जाएगा इसके साथ ही किसानों को सरकार की और से मिलने वाला निशुलक पानी, बिजली और सबसीडी जैसी सुविधाएं बंद कर दी जाएंगी लेकिन इन आदेशों का किसानों पर कोई असर नहीं हो रहा किसानों की माने तो उनका कहना है कि नार को आग लगाने के अलावा उनके पास कोई और उपाय नहीं है SDM शिरिया अरननपुर साहिब राकेश गर्ग ने भी किसानों से अपील की है कि वे नार को आग ना लगाएं अगलावन नार सर्क बादा बन दा नकसान ही नहीं होदा और आस पास के वादेशी कोई नेरी नार अग फैल जादी है कोई जान जामाब नकसान में जर्गल क्यास है। मतलब एद नार कलावन मैं में पिचार पास के ते पास मुनकुर करने है कार मेंस पताद bilmiyorum तो जाल गें विजए आपकी रोड़ते खड़ी का जादी ते मुड़के हुनी कोई गड़ी मतर गहां नहीं कीति है वे कची रोड़ते थे असी वी कसान्दा वनों टाइंटे लिए अपील करते रहने हैं कि वे नहीं नहीं क्योंकि नहीं था फिर हमें अक्से प्र गDayभ ज कर देंगेटे जिर्मणा कर दीने है पचीशास दो लाके उपर तक जिर्मणा पीलकर शलान नहीं मेरे थे आंच भी कटना माई हैं, दोंते न कटना माई हैं, उत्थे असी पड़वारी दोर बोर्ड लेके खसरा नंबर तस्नीक कीते हैं, ते असी पल्यूशन बोर्ड रू कहके उनना दे शिर्टी चलाओ करवा रहे हैं